सर्दियों की दिन थे अकबर का दर्बार लगा हुआ था तबी पारस के राजा का भेजा एक दूद दर्बार में उपस्तित हुआ राजा को नीचा दिखाने के लिए पारस के राजा ने मौम से बना शेर का एक पुतला बनवाया था और उसे पिंज्रे में बन करके दूद के हातों अकबर को भिजवाया और अकबर को चुनोती दी कि इस शेर को पिंज्रा खोले बिना बहार निकाल कर दिखाएं बीरबल की अनुपस्तिती के कारण अकबर सोच में पढ़ गए कि अब इस समस्या को कैसे सुझाय जाए अकबर ने सोचा कि अगर दी हुई चुनोती पार नहीं की गई तो जग हसाई होगी इतने में ही परम चतुर गुणवान बीरबल वहां आगे और उन्होंने मामला हात में ले लिया बीरबल ने एक दरम सरिया मंगवाया और पिंजरे में कैद मोम के शेर को पिंजरे में ही पिगला डाला देखते ही देखते मोम पिगल कर बाहर निकल गया अकबर अपने सलहकार बीरबल की इस चतुराई से काफी प्रसन होए और पारस के राजा ने भी फिर अक्पर को कभी चुनाती नहीं दी एक कहानी हमें सिखाती है कि बुधी के बल पर बड़ी से बड़ी समस्या का हल निकाला जा सकता है